अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। तो बेटा लास्ट क्लास में हमने क्या किया था, मैंने आप लोग को क्लास में भी काउंटिंग कराई थी और होमवर्क भी दी थी 600 तक काउंटिंग। इसके अलावा मैंने आप लोगों से इवन नंबर्स के बारे में शेयर किया था और मैंने आपसे कहा था कि जो आप लोग काउंटिंग कर रहे हैं इसमें इवन नंबर्स को सर्कल करें। तो चलें अब हम अपना आज का लेक्चर स्टार्ट रखते हैं, ठीक है ना बेटा? कल हमने क्या पढ़ा था कि इवन नंबर्स क्या होते हैं, आज हम पढ़ेंगे कि ऑड नंबर्स क्या होते हैं। इवन नंबर्स जो हैं हमारे ऑड नंबर के बिल्कुल अपोजिट होते हैं। इवन नंबर्स में हम क्या करते हैं, इवन नंबर्स में हम पेयरिंग नंबर्स को देखते हैं। अब ऑड नंबर्स कौन से नंबर्स होते हैं, वो नंबर्स जिनके पेयर नहीं बनते, ठीक है ना बेटा? तो जैसे हमने लास्ट क्लास में नंबर्स देखे थे, अब हम आज भी देखते हैं कि कौन से नंबर हमारे ऑड हैं। अब सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, वन। वन का क्या मतलब होता है, it means that we have one triangle. अब वन का तो पेयर नहीं बन रहा, वन तो अकेला है। It means that one is an odd number. अब वन के बाद क्या आता है, टू। टू का क्या मतलब होता है, it means we have two triangles. अब अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ पे हमारे पास तो टू का पेयर बन गया। It means two is not an odd number, two is an even number. Two के बाद क्या आता है हमारे पास, थ्री। थ्री का क्या मतलब होता है, it means that we have three triangles. अब अगर हम इसमें देखें तो इन दो का तो हमारा पेयर बन गया, लेकिन ये एक ट्रायंगल तो हमारा अकेला रह गया। It means three is an odd number. फिर थ्री के बाद क्या आता है, फोर। फोर का क्या मतलब होता है, it means that we have four triangles. अब इसके अंदर अगर हम देखें तो एक पेयर हमारा ये बन रहा है और एक पेयर ये बन रहा है। अब इसके अंदर तो हमारे पास सबके पेयर्स बन रहे हैं। It means that two four is not an odd number. अभी हमने देखा कि ऑड नंबर क्या होते हैं। अब आगे इंशाल्लाह हम इसकी एक्सरसाइज सॉल्व करते हैं, ठीक है ना बेटा?